गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स आपका स्वागत है केरियर लाइब 247 यूटूब चैनल पे आज है 12 जून 2020 और आज हम लोग 12 जून का करेंट एफेर्स करेंगे आज के करेंट एफेर्स से कुछ हम लोग MCQ डिसकस करेंगे और इन MCQ की से रिलेटेट जितने भी important status होंगे उन सभी को आज हम लोग डिसकस करेंगे तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें लास्ट में मैं आपसे एक question पूछेंगे और उसका answer आपको comment box में बताना है आज की वीडियो का PDF आप लोगों को टेलिग्राम चनल पे अबलेबल करा दिया जाएगा और इस टेलिग्राम चनल का link मैंने नीचे description box में दे दिया है आप उस link को click करके आज की वीडियो का PDF डानलोड कर सकते हैं friends अगर आप किसी भी exam की तयारी करें चाहिवो bank हो, SSC हो या railway हो या फिर कोई अदर state का exam हो इन सारे exam के लिए ये current फिर काफी important होने वाला है friends अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो मेरे चैनल को जरूर subscribe कर लें और इस bell icon का बटन जरूर दवाएं जिससे मेरी upcoming वीडियो की notification आपको मिलती रहे तो चलिए start करते हैं सेशन को आज का मेरा first question है हाली में किस मंत्राले के द्वारा सुदंतर्ता से नानियों के कल्यान के लिए एक नई समीति का गठन किया गया है recently which ministry has formed a new committee for the welfare of freedom fighters तो यह ग्रीह मंत्राले तो इसका answer हो जाएगा D अभी ग्रीह मंत्राले के द्वारा सुदंतर्ता से नानियों के कल्यान के लिए एक नई समीति का गठन किया गया है friends यह new committee के recording जितने भी जीवित सुदंतर्ता से नानियों या फिर उनके परिवार हैं उनकी सेवा करने के लिए उनके लिए एक अलग department अपलेवल कराया जाएगा और यह जो new committee का गठन हुआ है इसके अध्यास्ता देश के ग्रीह राज मंत्री के द्वारा किया गया है और उनका नाम क्या है G.Kisan Reddy क्या नाम है G.Kisan Reddy नेक्स कोशन है हाली में Fitch Ratings ने अगले वीत वर्स में भारत की GDP प्रिधिदर को कितना परसेंट रहने का अनुमाल लगाया है तो यह 9.5% तो इसका अंसर हो जाएगा C अभी Fitch Ratings के द्वारा यह अनुमाल लगाया है कि जो अगला वीत वर्स होगा उसमें भारत की GDP प्रिधिदर 9.5% होगी नेक्स कोशन है हाली में रूस के अलकजेंडर सस्टोब पर डोपिंग के लिए 4 साल का पर्तिबन लगा दिया गया है उनका समन्द किस खेल से है तो यह है हाई जम तो इसका अंसर हो जाएगा A फ्रेंड्स यह जो अलकजेंडर सस्टोब है यह पूर्वी रूपी हाई जम के चैंपियन है और इन्हीं पे अभी 4 साल का पर्तिबन लगा दिया गया है फ्रेंड्स इन पे जो 4 साल का पर्तिबन लगाया गया है वो C.A.S. के द्वारा लगाया गया है किसके द्वारा? C.A.S. के द्वारा इसका फूल फॉर्म क्या होता है? कोट अफ और्वी ट्रेशन फॉर स्पोर्ट अभ़ ये जो ऐलकजेंडर से स्टोब है, ये उसर के हाई जम्ट के चैंपियन है तो हम लोग रूस से रिलेटेड कुछ स्टाटिस देख लेते हैं अब हम लोग जानते है रूस के बारे में रूस का कैपितल क्या है? मासको प्रीजेंट की प्रेशिडेंट कौन है ब्लादिमीर पुटीन अभी प्रीजेंट टाइम में रूस की प्राइम मीनिस्टर क्या नाननका मिकाल मिसुस्तिन नेक्स्ट कोस्टन है हाली में किस राज सरकार ने गौह हत्या को रोकने के लिए गौह हत्या निवारन संसोधन अध्यादेश 2020 को मंजूरी दी है तो यह है उत्तर परदेश तो इसका एंसर हो जाएगा सी अभी उत्तर परदेश सरकार ने गौह हत्या को रोकने के लिए गौह हत्यादेश 2020 को मंजूरी दिया है गायों की रच्छा और उनकी बद को रोकने के लिए और इस सध्या देश का उलंगन करने पे 10 साल की अधिक्तम कारवास की सजा और 5 लाख रुपे तक का जुर्माना पे करना पड़ेगा अभी सध्या देश को मंजूरी दिया गया है उत्तर परदेश राज सरकार के द्वारा तो हम लोग उत्तर परदेश से रिलेटेड कुछ स्टाटिस देख लेते हैं अब हम लोग जानते हैं उत्तर परदेश के बारे में उत्तर परदेश का फॉर्मेशन कब हुआ था 24 जैन्वरी 1950 में उत्तर परदेश का कैप्टल क्या है लखनव उत्तर प्रदेश में डिश्टी कितने है 75 और अभी प्रेजेंट टाइम में उत्तर प्रदेश की चीफ मिनिस्टर कौन है योगी आदित्यनाथ और अभी प्रेजेंट टाइम में उत्तर प्रदेश की गवर्नर कौन है अनंदी बेन पतेल क्या नानों का अनंदी बेन पतेल उ लोग सभा का स्टीट कितना है उत्तर परद्दिस में राज सभा का सीट कितना है थर्टीवन नेक्ट्ट कोश्चन है हाली में जे अंबा जगन का कोविद 19 के कारण निधन हो गया है उनका समन्थ था रिसेंटली जे अंपा जगन has died due to COVID-19, he was related to, तो ये एक MLA थे तो इसका एंसर हो जाएगा C, जे अंपा जगन तमिलाडू में DMK से तीन बार विधायक रह चुके थे, तो फ्रेंड्स आपको इनका नाम याद रखना है, इनका क्या नाम था, जे अंपा जगन, और ये एक MLA थ Next question है, हाली में QS World University द्वारा जारी किये गया ranking में कितने भारती संस्थान को जगह मिली है, How many Indian Institutes have got a place in the rankings released by QS World University recently, तो ये है 8 तो इसका एंसर हो जाएगा B, अभी QS World University के द्वारा जो ranking जारी किया गया है, उसमें 8 भारती संस्थान को जगह मिला है Next question है, हाली में किस राजी की सरकार राजी के भूजल कमी वाले छेत्रों में 1000 वाटर रिचार्ज बोर का निर्मान करेगी Recently which state government will build 1000 वाटर रिचार्ज बोर in groundwater deficient areas of the state, तो ये हरियाना तो इसका एंसर हो जाएगा D अभी हरियाना राज का जितना भी भूजल कमी वाला छेत्र हैं, उन सभी छेत्रों में हरियाना राज सरकार के द्वारा 1000 वाटर रिचार्ज बोर का निर्मान किया जाएगा जिससे किसानों को खेती के दोरान सिचाई की प्रॉब्लम से फेस नहीं करना पड़ेगा और इस बोर के निर्मान में जो लागत आएगा उसमें 90% लागत सरकार के द्वारा बहन किया जाएगा और जो 10% जो लागत रहेगा वो इसका बहन किसान करेगी अब इस बोर का निर्मान किया जाएगा हरियाना राज सरकार के दोरा तो हम लोग हरियाना से रिलेटेड कुछा स्टैटिस देख लेते हैं अब हम लोग जानते हैं हरियाना के बारे में हरियाना का फॉर्मेशन कब हुआ था 1st November 1966 में हरियाना का कैप्टल क्या है चंडीगर हरियाना में डिस्टी कितने है 22 अब अभी प्रिजेंट टाइम में हरियाना के चीप मिनिस्टर कौन है मनुवा लाल खटर अब अभी प्रिजेंट टाइम में हरियाना के गवर्नर कौन है सत्यदेव नरायन आरे क्या नाम उनका सत्यदेव नारायन आरे हर्याना में legislative assembly seat कितना है 19 हर्याना में लोग सभा का seat कितना है 10 और राज सभा का seat कितना है 5 next question है हाली में pharma पर मुख सिपला ने go active का कितना percent हिसेदारी का अधिगरहन किया है recently pharma major supply has acquired how many percent stock in go active तो यह 21.85 percent तो इसका answer हो जाएगा भी अभी भारत की दवा कंपनी सिपला ने go active का 21.8 पर 30 थिसेदारी का अधिगरहन किया है और इस अधिगरहन का जो लागत है वो है 9 करोर कितना है 9 करोर friends यह जो go active है वो दवा कंपनियों के लिए एकिकरीत ब्रांड विक्री परबंदन डिजटल विपनन के लिए फैसलिटी परदान करता है इस अधिगरहन के साथ सिपला है जो दवा कंपनी फर्म के साथ अपनी साजेदारी को मजबूत करेगी नेश कोचन है हाली में किस देश ने सहयोध्धा पहल की सुरवात की है विज कंट्री है लॉट्ट सहयोध्धा इनिसियेटिव रिसेंटली तो यह बांगला देश तो इसका एंसर हो जाएगा सी अभी बांगला देश के सूचना प्र साजमा है जो ओनलाइन एपलेबल होगा अभी सफ़र्वात क्या गया है बांगला देश के द्वारा तो हम लोगा देश से रिलेटेड कुछ स्टाइटिस देख लेते हूं अब लोग जानते हैं माम ड़ेस के बारे में भाम बांगलादेस का क्या है ठाका बांगला देश का लेंग्विज कौन सा है बेंगॉली और अभी प्रेजेंट टाइम में बंगलादेश के प्रेशिडेंट कौन है अब्दूल हमीद और अभी प्रेजेंट टाइम में बंगलादेश के प्राइम मिनिस्टर कौन है सेख हसीना क्या नहीं उनका सेख हसीना नेक्स्ट कोच्चन है हाली में किस राजी ने एक जै विवीता पार्क खोला है तो यह है उत्राखंड तो इसका एंसर हो जाएगा A अभी उत्राखंड राजी ने एक जै विवीता पार्क खोला है फ्रेंट से जै विवीता पार्क को खोलने का उदेश है राज की समरीद वनस्पत्ती विरासत को सरचित करना और इस पार्क को खोला गया है हल्द्वानी में कहां हल्द्वानी में अभी जै विवीता पार्क को खोला गया है उत्राखंड रासरकार के द्वारा तो हम लोग उत्राखंड से related कुछा स्टैटीश देख लेते हैं अब हम क्या है उत्राखन के चीट मिनिस्टर कौन है पर अभी प्रिजेंट टाइम में उत्राखन की चीट मेनिस्टर कौन और उत्राखट में राज सभा का सीट कितना है थ्री नेक्स पोस्चन है हाली में बुरुंडी के राष्ट पती का निधन हो गया है उनका क्या नाम है विसेंटली प्रेसिडेंट ऑफ बुरुंडी है पास्ट वे वाटी जीज नेम तो यह पियारे कुरुंड जीजा तो इसका अब यह बुरुंडी के राष्ट पती थे तो हम दो कुछ डेटी से फ्रेंच और इगलेश और अभी प्रेजेंट टाइम में भुरुंडी की प्रेसिडेंट कॉनर पास्कल या बेंडा नेक्स्ट कोचन है हाली में भारत में ACI 0 की आबादी में कितने परतिशत की रिकॉर्ड ब्रिधी दर्ज की गई है तो यह है 29 परसेंट तो इसका एंसर हो जाएगा C अभी भारत में ACI 0 की आबादी में 29 परतिशत की रिकॉर्ड ब्रिधी दर्ज की गई है प्रेंट्स वर्ष 2015 में जो ACI 0 की संक्या 530 थी वो बढ़कर 2020 में 664 हो गई है जो सेरो की आबादी में 29 परतिशत की ब्रिधी को दर्जाता है नेक्ट कोच्चन है हाली में Gargo International का Brand Ambassador किसे बनाया गया है नेक्ट कोच्चन है हाली में किस राज सरकार ने अगले 6 महीनों में 10 लाख रोजगार उपलब्द कराने की कार योजना तयार की है तो यह है उत्तर परदेश तो इसका एंसर हो जाएगा A अभी उत्तर परदेश राज सरकार के द्वारा अगले 6 महीनों में 10 लाख रोजगार अबलेबल कराने की कार योजना तयार की गई है फ्रेंड्स लाख रोजगार अबलेबल कराने की कार योजना को तयार किया है इससे अधिकांस परवासी स्रमकों को लाग मिलेगा फ्रेंड्स अब हम लोग लास्ट वीडियो का कोस्टन का अंसर देख लेते हैं हम लोग का क्या कोस्टन था हाली में वर्ष 2020 के लिए परतिष्ठित रिचार्ट डॉकी सावार से किसे समानित किया गया है तो यह है जावे दक्तर तो इसका एंसर हो जाएगा A अभी जावे दक्तर जी को वर्ष 2020 के लिए परतिष्ठित रिचार्ट डॉकी सावार से समानित किया गया है जावे दिख्वाल बानी अरूम सिंगल और मारकोस ट्राइजो इसका एंसर आपको कमेंट बाक्स में बताना है त्रेंड्स मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा पुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सेर जरूर करें थैंक्स पर वाचिए